हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel deshi GK trick में। और दोस्तों आज हम HISTORY का तीसरा चैप्टर पढ़ेंगे, manav ki utpatti। हम इतिहास को शुरू से पढ़ रहे हैं, तो सबसे पहले आता है manav ki utpatti kaise hui, ठीक है। तो पृथ्वी की जो आयु लगभग मानी जाती है 4.6 अरब वर्ष पूर्व, यानी कि जहाँ से पृथ्वी स्टार्ट हुई है वहाँ से आज तक का समय एक समय काल में डिफाइन किया गया है दोस्तों। और ये समय है जो युगों में बटा है, जिसमें चार युग है, प्राथमिक युग, द्वितीयक युग, तृतीयक युग और चतुर्थ युग। और तृतीयक युग में ही मानव की उत्पत्ति हुई है दोस्तों। और ये युग है वो महाकल्प को दर्शाता है, जिसमें पांच महाकल्प हुए। प्राथमिक युग में जो महाकल्प था वो था पैलियोजोइक, और द्वितीयक युग में जो महाकल्प था वो था मैसोजोइक, और तृतीयक युग जिसमें मानव की उत्पत्ति हुई वो कल्प था सीनोजोइक महाकल्प, और चतुर्थ युग का जो महाकल्प है वो है नियोजोइक, ठीक है। और पैलियोजोइक से पहले था प्री पैलियोजोइक महाकल्प। और ये जो महाकल्प है, पांच महाकल्प है, ये अलग-अलग कल्पों में विभाजित है दोस्तों। तो प्री पैलियोजोइक है जो दो कल्पों में बटा है, टोटल 18 कल्प है दोस्तों। और प्री पैलियोजोइक है वो दो कल्पों में बटा है, जिसमें पहला है आर्कियन और प्री कैम्ब्रियन। और आपको ये ध्यान रखना दोस्तों, जो अरावली पर्वत का निर्माण हुआ है वो प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ है। इसके बाद दोस्तों पैलियोजोइक है वो छह कल्पों में बटा है, और इसमें जो प्रमुख है वो है कैम्ब्रियन, जिसमें हमारी जो विंध्यन रेंज की पर्वत श्रेणी है उसका निर्माण है वो कैम्ब्रियन काल में हुआ है। और मैसोजोइक है वो इसमें भी तीन कल्प है। और अगर बात करें तो इसमें जो पर्वत श्रेणी का निर्माण हुआ हुआ रॉकीज और एंडीज। अगर कहें तो सबसे पुरानी जो पर्वत श्रृंखला है वह अपने अरावली, उसके बाद विंध्यन, फिर है रॉकीज और एंडीज। और ऐसे क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में मिल सकता है दोस्तों, जिनको क्रम से जमाना है कि पुरानी जो पर्वत श्रृंखला है वो कौन सी है और नई कौन सी है, इनको क्रम से जमाइए, ठीक है। और जो तीसरे युग है जिसमें मानव की उत्पत्ति हुई है उसमें है जो पांच कल्प है, जिसमें से जहां मानव की उत्पत्ति हुई है उसको कहते हैं हम प्लायोसिन कल्प, सीधा आपको ध्यान रखना दोस्तों। और एक और कल्प है जिसका नाम है इयोसिन, जिसमें हिमालय रेंज जो कि नवीन पर्वत श्रृंखला है, यानी कि नई पर्वत श्रृंखला जो कि सबसे नई है, और इसका जो निर्माण हुआ वो है इयोसिन काल में हुआ है दोस्तों। और लास्ट जो युग है वो है चतुर्थ युग, जिसे हम नियोजोइक महाकल्प कहते हैं, और ये दो कल्पों में विभाजित है, प्लीस्टोसिन काल और हेलोसिन काल। हेलोसिन काल एकदम से न्यू है, और जो प्लीस्टोसिन काल है वहाँ से पाषाण काल की शुरुआत होती है, ठीक है, जो कि हमारा एक अगला चैप्टर भी है पाषाण काल, जिसको हम डिटेल से पढ़ेंगे दोस्तों। तो यहाँ आज का टॉपिक है मानव की उत्पत्ति। तो दोस्तों पहले जो मानव था एक वानर रूप में था, ठीक है, और मानव की उत्पत्ति है वो तीसरे युग के प्लायोसिन काल में हुई है दोस्तों। और जो वानर था उसको कहेंगे हम प्राइमेट। और जो स्टार्टिंग से जो वानर हुआ था, जो अफ्रीका में मिला था, जो कि हमारे मानव कर्मिक विकास को दर्शाता है, तो पहला जो था वानर उसे कहते थे रामापिथेकस, जो कि अफ्रीका में निवास करता था। जो ये रामापिथेकस वानर है वो दो भागों में विभाजित हो गया, एक जंगल की तरफ गए और दूसरे मैदानी भाग में, ठीक है। जंगल की तरफ गए वो कहलाए महाकपि, यानी कि वानर ही कहलाए वो तो, और जो मैदानी भाग में आए वही हमारे जो है आदि मानव है, जिन्होंने खड़े होने का प्रयास किया।
और यहाँ जो नाम दिया गया वो है एस्ट्रेलोपिथेकस, जो कि मानव का आदि पूर्वज कहलाता है। डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों, मानव का आदि पूर्वज किसे कहा गया है, तो वो है एस्ट्रेलोपिथेकस। और इस मानव की जो खोपड़ी है वो दक्षिणी अफ्रीका के ट्रांसवाल में प्राप्त हुई है। सबसे पहले जो मानव ने खड़े होने का प्रयास किया वही श्रेणी कहलाई एस्ट्रेलोपिथेकस। और इसके बाद जो मानव का विकास हुआ जिसमें मानव ने हाथ का प्रयोग करना प्रारंभ कर दिया, यानी कि हाथों से औजार बनाने प्रारंभ कर दिए, और उन्हें हम कहेंगे होमो हैबिलिस, यानी कि वो है जो मानव कहलाए होमो हैबिलिस, जिन्होंने हाथ का प्रयोग किया सर्वप्रथम। इसके बाद है वो रीढ़ की हड्डी है वो सीधी होने लगी। जैसे जैसे खड़े होने का प्रयास किया तो रीढ़ की हड्डी एकदम से सीधी हो गई। ये मानव कहलाए होमो इरेक्टस। इरेक्टस का मतलब भी होता है सीधा, ठीक है। तो रीढ़ की हड्डी सीधी हो गई तो इस प्रकार के मानव कहलाए होमो इरेक्टस। और इसके बाद दोस्तों मानव का और विकास हुआ, इनका सांस्कृतिक विकास भी हुआ, गुफाओं में रहने लगे और बदन को ढकने लगे। और इसके बाद जो इनका नामकरण दिया गया वो दिया गया निएंडरथाल। निएंडरथाल मानव बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों, क्योंकि ये गुफाओं में रहने लगे और ये जर्मनी के निएंडर नदी घाटी के पास रहते थे, इसी कारण इसे निएंडरथाल मानव भी कहा गया दोस्तों। और ये है जो खाने की चीज़ों का यूज करने लगे और गुफा में रहने लगे दोस्तों। इसके बाद दोस्तों एक है क्रोमैग्नम मानव, जिसमें सबसे अधिक मस्तिष्क क्षमता यानी कि बहुत ही बुद्धिमान थे क्रोमैग्नम मानव। इसके बाद मानव का और विकास हुआ दोस्तों और होमो सेपियंस में बदल गए, जो कि आज का आधुनिक मानव है दोस्तों, जिसे हम वैज्ञानिक नाम है होमो सेपियंस। तो इस प्रकार दोस्तों मानव का क्रमिक विकास हुआ। पहले थे रामापिथेकस यानी कि जो वानर थे, उसके बाद रामापिथेकस, फिर एस्ट्रोलोपिथेकस जो कि खड़े होने का प्रयास किया, इसके बाद होमो हैबिलिस जिन्होंने हाथ का प्रयोग किया, इसके बाद होमो इरेक्टस जिसमें मानव की रीढ़ की हड्डी है वो सीधी हो गई, इसके बाद निएंडरथाल जो कि गुफाओं में रहने लगे और कपड़े भी पहनने लगे, जिन जिनसे सांस्कृतिक विकास हुआ, वो मानव थे निएंडरथाल। इसके बाद ये होमो सेपियंस में बदल गए जो कि आज का मानव है। तो इस प्रकार दोस्तों मानव की उत्पत्ति हुई है। अगले वीडियो में हमें अगले वीडियो में दोस्तों हम पढ़ने वाले हैं पाषाण काल के बारे में, जो कि चतुर्थ युग में इसका प्रारंभ हुआ प्लेस्टोसिन काल में। तो इसको हम दोस्तों डिटेल से पढ़ेंगे दोस्तों। अगर दोस्तों आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई है तो इसे जरूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।